नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
यूपी से आए दंगाइयों ने हिंदपीढ़ी में रची हिंसा की साजिश। Ranchi में आगजनी, फायरिंग, हिंसक झड़प, उपद्रव, तोड़फोड़ व पत्थरबाजी के पीछे दंगाइयों की गहरी साजिश है। पुलिस के वरिष्ठ अधिकारियों को सूचना मिली है कि राजधानी के हिंदपीढ़ी इलाके में पिछले कुछ दिनों से उत्तर प्रदेश से कुछ संदिग्ध लोग आकर ठहरे हुए थे। ये हिंदपीढ़ी में धर्म विशेष के लोगों को उपद्रव के लिए तैयार कर रहे थे, उन्हें हिंसा के लिए भड़का रहे थे। ऐसे तत्व अपने मिशन में सफल रहे और जिस मंसूबे से Ranchi आए थे उसे पूरा करा दिया। इस सूचना के बाद पुलिस के वरिष्ठ अधिकारी हरकत में आ गए हैं। निर्देश दिया गया है कि ऐसे तत्वों को चिन्हित कर उन्हें गिरफ्त में लेने की कार्रवाई की जाए। बता दें, Jharkhand में प्रतिबंधित पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया पर भी शक की सुई है। कभी संताल के क्षेत्र में पीएफआई ने इसी तरह के घटना को अंजाम दिया था। राज्य में मानसून प्रवेश की बात करें तो बारिश के लिए चार दिन और सब्र करना होगा। हालांकि संताल परगना व पश्चिम सिंहभूम इलाके में बारिश होने की संभावना व्यक्त की गई है। बता दें, ग्यारह व बारह जून को आकाश में बादल छा सकते हैं, लेकिन बारिश की उम्मीद कम है, जबकि तेरह जून को बादल छाए रहेंगे। इस दौरान तेज हवा के साथ वज्रपात होने की आशंका है। कुछ इलाकों में छिटपुट बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के अनुसार मानसून के दो तीनों के अंदर पश्चिम बंगाल पहुंचने की उम्मीद जगी है। इससे संभव है कि Ranchi और आसपास के इलाके में चौदह और पंद्रह जून को हल्के और मध्य दर्जे की बारिश हो सकती है। आकांक्षा कोचिंग के शिक्षकों का मोबाइल नंबर जारी। Jharkhand सरकार के शिक्षा विभाग की ओर से आकांक्षा कोचिंग का संचालन किया जाता है। इसे माध्यमिक शिक्षा निदेशालय द्वारा संचालित किया जाता है। विभाग की ओर से यहां पढ़ने वाले स्टूडेंट के डाउट्स क्लियर करने में सहूलियत हो, इसके लिए शिक्षकों का मोबाइल नंबर जारी किया गया है। विभाग के ओर से जारी किए गए शिक्षकों के नंबर पर संपर्क कर स्टूडेंट पढ़ाई में हेल्प ले सकते हैं। इसके लिए समय भी निर्धारित किया गया है। तय समय के अनुसार स्टूडेंट सुबह साढ़े नौ बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक सलाह ले सकते हैं। Jharkhand के गांवों में पेयजल आपूर्ति की स्थिति सुधरेगी या नहीं, सरकार ने मांगा सुझाव। Jharkhand सरकार पेयजल आपूर्ति योजना के संचालन और व्यवस्था का सुदृढ़ करने की दिशा में कदम दी है। इसके लिए पेयजल एवं स्वच्छता विभाग ने Jharkhand के नागरिकों से सुझाव मांगा है कि कैसे हम इसका बेहतर तरीके से संचालन व संरक्षण कर सकते हैं। दरअसल सरकार ग्रामीण पेयजल आपूर्ति नियमावली 2022 तैयार करने जा रही है। गौरतलब है कि Jharkhand में अब तक ग्यारह लाख घरों तक पानी पहुंचाया जा सका है।
Jharkhand में टीबी मरीजों के हेल्थ के साथ हो रहा खिलवाड़। Jharkhand में टीबी मरीजों के हेल्थ के साथ खिलवाड़ हो रहा है। इलाज के साथ मिलने वाले निक्षय पोषण योजना के तहत मिलने वाली राशि नहीं मिल रही है, जिस वजह से अब उन्हें पौष्टिक भोजन नहीं मिल पा रहा, जबकि टीबी मरीजों को दिए जाने वाली करीब तेरह करोड़ राशि खाते में पड़ा हुआ है। यह समस्या सिंगल नोडल एजेंसी के तहत बैंक से समस्या आने के कारण हो रही है। इधर स्टेट टीबी के आंकड़ों के अनुसार चौबीस हज़ार नए टीबी मरीजों की पहचान इस साल हुई है। वहीं अठारह से उन्नीस हज़ार टीबी के मरीज पहले से हैं। गुमला में आंधी तूफान और वज्रपात से बच्चे समेत दर्जनों पशुओं की मौत। गुमला में शुक्रवार की दोपहर को तेज आंधी तूफान चला, भारी बारिश हुई, वज्रपात भी हुआ। वज्रपात से एक बच्चे की मौत हो गई, जबकि आधा दर्जन पशुओं की जान चली गई है। दर्जनों घर पर पेड़ गिरने व छत उड़ने से क्षतिग्रस्त हो गया। जगह जगह पर मुख्य सड़कों पर पेड़ गिरने से आवागमन घंटों बाधित रहा। लोगों को भारी नुकसान हुआ है। गुमला पूर्वी क्षेत्र की जिला परिषद सदस्य संयुक्ता देवी ने आंधी तूफान से हुए नुकसान का जायजा लिया है। आंगनबाड़ी के बच्चों से पदाधिकारी पूछेंगे, पाँच साल पहले खिचड़ी खाया या नहीं। जिला प्रशासन ने आंगनबाड़ी केंद्रों में पाँच साल पहले किए गए पोषाहार वितरण की जाँच कराने का फैसला लिया है। इस दौरान तब आंगनबाड़ी जाने वाले बच्चों या उनके अभिभावकों से उनके घर जाकर यह पता किया जाएगा कि उन्हें पाँच साल पहले आंगनबाड़ी केंद्र में खिचड़ी मिलता था या नहीं। उल्लेखनीय है कि आंगनबाड़ी केंद्र में चलाए जाने वाले पोषाहार वितरण की राशि वित्तीय साल दो हज़ार अठारह उन्नीस से लेकर 2020-21 तक के बीच 16 माह का बकाया रह गया है। इसका बिल आंगनबाड़ी केंद्र संचालिका की ओर से काफ़ी पहले ही जमा कर दिया गया है, लेकिन भुगतान नहीं किया जा रहा है। पूजा सिंघल मामले की जांच कर रहे ईडी के उप निदेशक का तबादला। Jharkhand की निलंबित खान सचिव आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में प्रवर्तन निदेशालय का अनुसंधान कर रहे ईडी के Jharkhand प्रमुख उप निदेशक सुबोध कुमार का शुक्रवार को तबादला कर दिया गया। सूचना है कि देश भर में जाँच एजेंसी ईडी में बड़े पैमाने पर तबादले हुए हैं, जिनमें सुबोध कुमार का भी नाम है। हालाँकि इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हो सकी है। बता दें, Jharkhand के पूर्व मंत्री एनोस एक्का के विरुद्ध मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में अनुसंधान के बाद ही सुबोध कुमार के नेतृत्व में ईडी Jharkhand की टीम ने पूर्व मंत्री एनोस एक्का के विरुद्ध पुख्ता सबूत जुटाया है। हेमंत सोरेन रांची हिंसा पर दी चौंकाने वाली प्रतिक्रिया। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शुक्रवार को जुमे की नमाज के बाद राजधानी रांची में संप्रदाय विशेष की ओर से किए गए उपद्रव पर अफसोस जताया। संवाददाताओं से बातचीत के क्रम में उन्होंने कहा कि आज की घटना से जुड़े विषय पर भी चिंता की आवश्यकता है। कहीं न कहीं हम सब बहुत सुनियोजित तरीके से कुछ ऐसी शक्तियों का शिकार हो रहे हैं, जिसका परिणाम हम सबको भुगतना पड़ेगा।
हेमंत सोरेन ने कहा कि यह घटना निश्चित रूप से हमारे लिए चिंता का विषय है। राज्य के लोग धैर्य रखें और किसी भी जुर्म में शरीकत न हो। उन्होंने कहा कि Jharkhand की जनता संवेदनशील रही है और वर्तमान हालात में हम कड़ी परीक्षा की घड़ी से गुजर रहे हैं। हो सकता है कि आगे अभी कठिन परीक्षाएँ भी हो, लेकिन हमें धैर्य खोने की आवश्यकता नहीं है। Ranchi को दहलाने की साजिश, इंटरनेट सेवा बंद। Jharkhand की राजधानी Ranchi में जबरदस्त उपद्रव हुआ है। जुमा के नमाज के बाद इकरा मस्जिद इलाके में अराजक तत्वों ने पुलिस पर हमला बोल दिया। आगजनी, पथराव, फायरिंग में एक व्यक्ति की मौत भी हो गई है, जबकि 12 से अधिक लोग घायल हैं। एक पुलिस वाले को भी गोली लगी है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन लोगों से शांति की अपील की है। बता दें, बवाल के पीछे नूपुर शर्मा के बयान को कारण बताया गया है। संप्रदाय विशेष के लोग इसके विरोध में सड़क पर उतरे और देखते ही देखते पूरी भीड़ हिंसक हो गई। मंदिर में भी तोड़फोड़ की गई है। बिहार के मंत्री नितिन नवीन को भी उपद्रवियों ने निशाना बनाया। हेमंत सोरेन की सीबीआई जांच मामले में कोर्ट ने कहा, फैसला होकर रहेगा। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को लीज आवंटित करने और उनके भाई बसंत सोरेन के करीबियों को सेल कंपनी में निवेश करने को लेकर दाखिल याचिका पर Jharkhand हाईकोर्ट में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान सरकार की ओर से कहा गया कि सेल कंपनियों वाली याचिका को हाई कोर्ट द्वारा सुनवाई योग्य ठहराए जाने के आदेश के खिलाफ Jharkhand सरकार सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी दाखिल की है। अगले सप्ताह इसकी सुनवाई हो सकती है, इसलिए हाई कोर्ट को इसकी सुनवाई नहीं करनी चाहिए। सरकार की ओर से बार बार सुनवाई टालने का आग्रह करने के बाद अदालत ने सुनवाई 17 जून को निर्धारित की। अदालत ने कहा कि उस दिन केस के मेरिट पर सुनवाई की जाएगी और किसी पक्ष को समय नहीं दिया जाएगा। हाई कोर्ट ने पूछा, भूख से मौत की परिभाषा बताए हेमंत सरकार। Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत में राज्य में भूख से मौत पर स्वतः संज्ञान से दर्ज मामले में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने सरकार को भूख से मौत की परिभाषा बताने को कहा है। कोर्ट ने पूछा है कि भूख से मौत का मतलब क्या है, सरकार कब मानती है कि किसी की मौत भूख से हुई है। अदालत ने सरकार से चार सप्ताह में इसकी जानकारी कोर्ट में पेश करने का निर्देश दिया। अदालत ने सरकार से यह भी पूछा है कि उनकी ओर से गरीबों के लिए कौन-कौन सी योजनाएं चलाई जा रही है, इन योजनाओं का लाभ कितने लोगों को मिल रहा है, क्या अंतिम व्यक्ति तक सरकार की योजनाएं पहुंच रही है। कोर्ट ने पूछा, बसंत सोरेन कौन है। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खदान लीज आवंटन और उनके सेल कंपनियों में निवेश के मामले में सुनवाई के दौरान अदालत ने मौखिक रूप से पूछा कि यह बसंत सोरेन कौन है, उन्हें और सोरेन परिवार को कितनी माइनिंग लीज प्रदान की गई है। इस पर सरकार की ओर से कोई जवाब नहीं दिया गया। अदालत ने नाराजगी जताते हुए कहा कि सरकार की ओर से दाखिल आई याचिका में जिन शब्दों का इस्तेमाल किया गया है वह न्यायिक शिष्टाचार के विरुद्ध है, ऐसा करना बिल्कुल सही नहीं है। सरकार इस मामले में समय मांगकर किसे बचाना चाहती है।
Ranchi में हिंसा काबू करने के लिए लाठीचार्ज व फायरिंग। भाजपा नेत्री नूपुर शर्मा के द्वारा दिए गए आपत्तिजनक बयान के खिलाफ Ranchi में हिंसा भड़क गई है। Ranchi का मेन रोड का इलाका रण क्षेत्र में तब्दील हो गया। मेन रोड जाने की सोच रहे हैं तो अभी इस ओर का मार्ग बंद कर दिया गया है। बता दें, डोरंडा से आने वाले मार्ग को डाइवर्ट कर घाघरा या हरमू कर दिया गया है, जबकि शहीद चौक से आने वाले रास्ते को भी अल्बर्ट एक्का चौक के पास से डाइवर्ट कर दिया गया है। इस ओर से करबला चौक जाने वाले रास्ते को बंद कर दिया गया है। साथ ही पुलिस बलों की अतिरिक्त तैनाती की जा रही है। रिम्स का ओपीडी सेवा 27 जून को बंद करने की तैयारी। रिम्स अराजपत्रित कर्मचारी संघ एक बार फिर स्वास्थ्य सेवा बाधित करने की तैयारी में है। Jharkhand के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स, जहां पर हर दिन करीब 3000 मरीज पहुंचते हैं, वहां पर कार्य बाधित होने के बाद कई मरीजों का इलाज बाधित हो सकता है। बता दें, आयुष्मान योजना के कार्य से लेकर दवा वितरण तक की सेवाएं बाधित हो सकती है। कर्मचारी संघ ने अपनी मांगों को लेकर निदेशक को छह दिनों के अंदर मांगों पर निर्णय लेने को लेकर पत्र लिखा है, जिसमें कर्मचारियों ने अल्टीमेटम देते हुए कहा है कि अगर 15 जून तक उनकी मांगें नहीं मानी जाती तो उनका आंदोलन उग्र होगा। साथ ही चरणबद्ध तरीके से अभियान भी चलाया जाएगा। लोगों से अपील है शांति बनाए रखे बन्ना गुप्ता। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि राष्ट्रीय एकता को तोड़ने वाले कुछ मौका परस्त लोगों ने सुनियोजित षड्यंत्र के तहत Ranchi का माहौल बिगाड़कर हमें आपस में लड़ाने का दुस्साहस किया है। राज्य के सभी अमन पसंद लोग इन देश तोड़ने वाले लोगों के मंसूबों को कामयाब नहीं होने देंगे। हम गंगा यमुना तहजीब पर विश्वास करने वाले लोग हैं। देश की एकता और अखंडता को तोड़ने वाले ऐसे लोगों से बचकर रहना है। राज्य में आपसी सौहार्द और अमन चैन को बनाए रखना है। स्वास्थ्य मंत्री ने लोगों से अपील की है कि शांति बनाए रखे। ईडी ऑफिस के बाहर 13 जून को कांग्रेस जोरदार प्रदर्शन की तैयारी में जुटी। कांग्रेस के केंद्रीय महासचिव सह Jharkhand प्रभारी अविनाश पांडे की उपस्थिति में व प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर की अध्यक्षता में शुक्रवार को वर्चुअल बैठक हुई। इसमें प्रवर्तन निदेशालय द्वारा राहुल गांधी के विरुद्ध कार्रवाई किए जाने के खिलाफ में 13 जून को Ranchi के ईडी कार्यालय के सामने विरोध प्रदर्शन कार्यक्रम को सफल बनाने का निर्णय लिया गया। बैठक में संगठन के सशक्तिकरण कार्यक्रम नव संकल्प कार्यशाला के आयोजन को लेकर भी व्यापक विचार विमर्श किया गया। भाजपा लाई थी सर्वजन पेंशन योजना, रघुवर दास। हेमंत सोरेन की सरकार जिस सर्वजन पेंशन योजना पर वाहवाही लूट रही है, दरअसल यह भाजपा की योजना है। यह बातें खूंटी में राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने कही।
वे एक दिन पहले स्थानीय परिसदन में पत्रकारों को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने योजना से संबंधित कागजात पत्रकारों को सौंपते हुए बताया कि इस योजना को भाजपा की सरकार ने 5 मई 2016 को ही मंत्रिपरिषद की स्वीकृति प्रदान कर दी थी, जिसमें यह स्पष्ट उल्लेख था कि इस योजना अंतर्गत 18 से अधिक उम्र की सभी विधवाएँ जो किसी अन्य सामाजिक सुरक्षा योजना अंतर्गत लाभ नहीं ले रही है, इस योजना का लाभ ले सकती है। बिहार के मंत्री नितिन नवीन पर रांची में हमला। रांची में बिहार के पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन पर हमला हुआ है। वे एक निजी समारोह में शामिल होने Jharkhand की राजधानी रांची में आए हुए हैं। इस बीच वे प्रदर्शनकारियों की भीड़ में फंस गए। बताया जा रहा है कि प्रदर्शनकारियों ने नितिन नवीन की गाड़ी में तोड़फोड़ की है। मौके पर मौजूद पुलिस की मदद से नितिन नवीन बाल बाल बचे। Jharkhand पुलिस ने नितिन नवीन को प्रदर्शनकारियों की भीड़ से निकालकर सुरक्षित जगह पर पहुँचा दिया है। आपको बता दें कि रांची समेत Jharkhand के कई जिलों में बीजेपी प्रवक्ता नूपुर शर्मा के बयान का विरोध हो रहा है। लोहरदगा में मौत की सजा सुना पीट पीट कर मार डाला। Jharkhand के लोहरदगा जिले में दिल दहला देने वाली घटना घटी है। बता दें, सेरेंगदाग थाना क्षेत्र अंतर्गत गणेशपुर गांव में ग्रामीणों ने बैठक कर डायन बताकर महिला को मौत की सजा सुनाई, जिसके बाद ग्रामीणों ने लाठी डंडे से पीट कर उसे अधमरा कर दिया, फिर जहर खिलाया और बाद फिर लाठी डंडे से पीट पीट कर निर्मम हत्या कर दी। हत्या के बाद महिला के शव को बोरी में भरकर धारधरिया जलप्रपात के ऊपर से नीचे फेंक दिया। राज्यपाल ने हेमंत सोरेन से ली रांची हिंसा की जानकारी। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से रांची के मेन रोड में हुई घटना की जानकारी ली। उन्होंने शुक्रवार को शाम में dumka से रांची लौटते ही मुख्यमंत्री को फोन कर घटना के अलावा राज्य सरकार द्वारा की गई कार्रवाई तथा रांची जिला प्रशासन को दिए गए निर्देश की जानकारी ली। उन्होंने कहा कि कानून व्यवस्था के साथ किसी भी तरह खिलवाड़ नहीं होना चाहिए। कहा कि इसमें जो भी लोग दोषी हैं उनकी पहचान कर उनके विरुद्ध कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। राज्यपाल ने राज्य के पुलिस महानिदेशक नीरज सिन्हा को भी फोन कर मामले में कड़ी कार्रवाई के सख्त निर्देश दिए हैं। रांची के नामकुम क्षेत्र में पुलिस नक्सली मुठभेड़, दो गिरफ्तार। Jharkhand की राजधानी रांची के नामकुम क्षेत्र में नक्सलियों ने एक बार फिर अपनी उपस्थिति दर्ज कराने की कोशिश की, लेकिन पुलिस की मुस्तैदी से नक्सलियों के मंसूबों पर पानी फिर गया। नामकुम थाना क्षेत्र की राजाऊ लातू पंचायत के टूटीहारा एवं बजरमारा में सड़क निर्माण करा रही कंपनी से रंगदारी के पैसे एवं कार्य में लगे वाहनों को आग लगाने पहुँचे नक्सलियों की पुलिस से मुठभेड़ हो गई। मुठभेड़ में एक नक्सली को कमर में गोली लगी है, वहीं भाग रहे दो नक्सलियों को पुलिस को पकड़ने में सफलता मिली है।
बासुकीनाथ, dumka और डुमरी देवघर फोर लेन को लेकर सीएम ने लिखा पत्र। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राज्य मार्ग मंत्री नितिन गडकरी को पत्र लिखकर बासुकीनाथ से dumka और डुमरी से देवघर सड़क को फोर लेन करने के लिए आग्रह किया है। वहीं धार्मिक स्थल पर श्रद्धालुओं को हो रही परेशानी से भी अवगत कराया गया है। मुख्यमंत्री ने पत्र के जरिए केंद्रीय मंत्री श्री गडकरी को अवगत कराते हुए कहा कि देवघर स्थित बैद्यनाथ धाम एक महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल है। हर साल सावनी महीने में देश के विभिन्न हिस्सों से लाखों भक्त यहाँ आते हैं और भगवान शिव को पवित्र गंगा जल चढ़ाते हैं। कोरोना महामारी के कारण पिछले दो साल से देवघर में श्रावणी मेला आयोजित नहीं किया गया। हालांकि कोरोना महामारी नहीं बढ़ने की स्थिति में इस साल मेला आयोजित होने की संभावना है। सेल कंपनी और माइनिंग लीज मामले में 17 जून को होगी सुनवाई। Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन के माइनिंग लीज आवंटन एवं कारोबारियों के सेल कंपनियों में निवेश को लेकर दायर जनहित याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई में राज्य सरकार ने कोर्ट से जवाब देने के लिए समय मांगा है। Jharkhand हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ में हुई सुनवाई। इसके बाद कोर्ट ने राज्य सरकार को समय देते हुए 17 जून को सुनवाई की अगली तारीख मुकर्रर की है। Jharkhand में बिगड़ती कानून व्यवस्था पर बिफरे डीजीपी। Jharkhand के डीजीपी नीरज सिन्हा ने जेवर व्यवसायी राजेश पाल हत्या मामले में एसआईटी गठित करने का निर्देश दिए हैं। इसमें Ranchi SSP Surendra Kumar Jha, city SP Anshuman व एटीएस एसपी प्रशांत आनंद शामिल हैं। बता दें, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पुलिस अफसरों की मीटिंग हुई, जिसमें डीजीपी ने राज्य में बढ़ते आपराधिक घटनाओं पर चिंता जाहिर की और Ranchi, जमशेदपुर, सरायकेला, बोकारो और धनबाद में हुए क्राइम की जानकारी ली। डीजीपी ने सभी एसएसपी व एसपी को हर दिन अपने अधीनस्थ अधिकारियों की समीक्षा करने का निर्देश दिए हैं। धन्यवाद।